गाइस, आपका ChetiLal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी पता लगता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता देते हैं, आज का हमारा आज का जो टॉप पिक, टॉप फंडा पिक था वो था थायरोकेयर, जिसमें हमने आपको कहाँ पे बाय करना है और टारगेट स्टॉप लॉस सारी चीज़ें दी थी और किस बेस पे दी थी, क्योंकि देखिए इसमें बेस फॉर्मेशन बना था और यहाँ से जो शेयर है अभी ऊपर जाने के लिए तैयार है। अगर आपने ये बाय नहीं किया है तो आपको कल भी ये मौका मिल सकता है, आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं निफ्टी के टारगेट्स के बारे में। तो देखिए निफ्टी के अंदर आज एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली और हमने देखिए कल बोला था कि देखिए निफ्टी के अंदर और Adani Power के अंदर आपको करना क्या है, तो ये सारी चीज़ें आज पूरा का पूरा एग्जैक्टली ऐसे ही होती हुई दिखाई दी हैं जैसे हमने कल बोला था। और बात करते हैं SBI Card की, तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा मौका है बाय करने के लिए, क्योंकि ये जो शेयर है बेस फॉर्मेशन बना के अब ऊपर जाने के लिए यहाँ से हंड्रेड परसेंट तैयार है। सबसे पहले बता देते हैं निफ्टी की। तो देखिए कल हमने ये मैसेज अपने ग्रुप के अंदर डाला था और बोला था कि भाई यहाँ से जो निफ्टी है एक अच्छा बाउंस बैक करने के लिए तैयार है, सत्रह पाँच सौ तक जाएगी और इसमें आपको देखिए अच्छे स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करने का अच्छा मौका मिल रहा है। यानी कि देखिए कल जिन लोगों ने ये मैसेज देखा उन्हें एक अच्छा खासा आज जो है कमाई का मौका भी मिला होगा, या फिर आज भी अगर ख़रीदा होगा तो आज भी अच्छा कमाने का मौका मिला होगा। निफ्टी की जो क्लोजिंग है वो यहाँ पे पॉजिटिवली एक सौ बहत्तर पॉइंट पर ऊपर क्लोज हुई है और स्टार्टिंग में देखिए थोड़ा सा नीचे था, उसके बाद जो कंटिन्यू जो बढ़त है वो होती हुई गई है ऊपर की तरफ। यहाँ पे बात करते हैं हम निफ्टी की बढ़ने की वजह या जहाँ से सपोर्ट आया वो पहला शेयर है रिलायंस। रिलायंस से एक अच्छा खासा शेयर सपोर्ट यहाँ पे आता हुआ दिखाई दिया, डेढ़ परसेंट के आसपास रिलायंस तेज था। बात करते हैं एच डी एफ सी की, तो देखिए एच डी एफ सी की तरफ से भी अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे मिला है, दो परसेंट के आसपास एच डी एफ सी भी यहाँ पे तेज़ था। बात करते हैं यहाँ पे Adani Power की, तो देखिए Adani Power की अगर बात करते हैं तो Adani Power के अंदर कल क्लियर राय दी थी कि देखिए कल क्योंकि एक अच्छा हाई यहाँ पे बनाया था एक सौ अस्सी बयासी के आसपास, एक सौ अस्सी बयासी के आसपास, तो कल क्लियर बोला था कि देखिए यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि ये जो शेयर है अपने ऑल टाइम हाई पे, ऑल टाइम हाई पे जो है यहाँ पहुँच चुका है, तो यहाँ पे एक बार प्रॉफिट बुक करना लाजमी है। और आज देखिए क्लोजिंग इसकी नेगेटिवली हुई है और एक अंडर परफॉर्मर रहा है आज के टाइम में, थोड़ा सा जाते जाते थोड़ा सा बढ़ा, लेकिन देखिए अंडर परफॉर्मर रहा है। और पिछले पाँच दिनों की बात करते हैं तो पाँच दिनों में एक अच्छा खासा स्पाइक इसने बनाया और ऑल टाइम हाई पे, यहाँ पे दोस्तों ऑल टाइम हाई पे जो ये शेयर पहुँचता हुआ आपको दिखा है।
बात करते हैं आज के वॉल्यूम की, तो देखिए आज यहाँ पे सिर्फ तेरह करोड़ के आसपास वॉल्यूम जनरेट होते हुए दिखाए, जबकि कल की बात करते हैं तो कल यहाँ पे 25 करोड़ का बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त, जो कभी पहले इस शेयर के अंदर नहीं देखा गया, वो वॉल्यूम कल यहाँ पे जनरेट होते हुए दिखाई दिया था। और आज लो भी देखो एक सौ चौंसठ रुपये का बनाया, जबकि कल 180 था। 80 से देखिए कहाँ 20 पॉइंट टूट चुका है। और मैंने क्लियर बोला था कि देखिए यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना है। और अगर बात करते हैं चार्ट की, तो देखिए चार्ट के अंदर भी किसी तरह का कोई यहाँ पे जो है, हम ये नहीं कह सकते कि हाँ यहाँ से ऊपर जाएगा। यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फेज दिखाई देता है, या तो यहाँ पे ठहर जाएगा या यहाँ से भी दस से पंद्रह पॉइंट और नीचे आने की इसकी संभावना बन सकती है चार्ट के अकॉर्डिंग। बात करते हैं दूसरी न्यूज़, बात करते हैं SBI Card के बारे में। तो देखिए यहाँ पे SBI Card के अंदर एक अच्छा खासा मौका है। और देखिए SBI Card India की एक पहली ऐसी मात्र कंपनी है जो अपने कार्ड यानी कि मेक इन इंडिया के तहत जो कार्ड बनाए गए हैं उनको लोग बागों को डिस्ट्रीब्यूट करती है। और इस इनको जो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाता है वो किया जाता है योनो SBI की तरफ से। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी खासी ऐप है, अगर आपने यूज़ नहीं की है तो ये जितने भी प्राइवेट लेंडर बैंक्स हैं उनकी जितनी भी एप्लीकेशन है उनको यहाँ पे ये टक्कर देती है। तो देखिए इसका जो फ़ायदा है सीधा सीधा SBI Card को होता है। बात करते हैं SBI Card के टारगेट की, तो देखिए यहाँ पे कुछ दिग्गज ब्रोकरेज फर्म्स हैं, तो उन्होंने यहाँ पे जो टारगेट दिए हैं इसके ग्यारह सौ रुपये के टारगेट दिए हैं। और ये जो टारगेट है अभी रिसेंटली दिए हैं आजकल में ही। और देखिए शेयर वहाँ से अगर मैं बात करता हूँ अपने लोअर लेवल से डेढ़ सौ दो सौ की जो रैली है एक अभी दिखा चुका है, क्योंकि अभी एक लो भी बनाया था शेयर ने। और बात करते हैं क्रेडिट कार्ड्स की, तो देखिए क्रेडिट कार्ड के अंदर थोड़ा सा यहाँ पे डाउनवर्ड देखने को मिला था सेल्स के अंदर, जहाँ पे एक्सिस बैंक को एक अच्छी खासी सपोर्ट मिली। और दूसरा बात करते हैं कोटक बैंक को, तो देखिए ये दो एक बैंक ऐसे हैं जहाँ पे जिनकी सेल्स पे किसी तरह का कोई इफेक्ट नहीं आता हुआ दिखाई दिया। बाकी बात करते हैं हम HDFC की या और अदर बैंक्स की, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे जो है एक सेल्स के अंदर थोड़ा सा गिरावट देखने को मिली कार्ड की सेल्स के अंदर। लेकिन देखिए ये जो कार्ड की सेल्स के अंदर गिरावट देखने को मिली है ना, वो कोई लॉन्गर नहीं रहने वाली, क्योंकि देखिए आज के टाइम में जो एक चीज़ चली हुई है कि बाय टुडे और पे लेटर, वो जो चीज़ चली हुई है उसका जो फ़ायदा है हर कोई उठाता है। आज हम पचास हज़ार रुपये का सामान खरीदते हैं और कल उसकी जो पेमेंट है वो हम यहाँ पे क्रेडिट कार्ड से कर देते हैं और उसका जो अमाउंट है हमें एक महीने बाद देना पड़ता है, यानी कि हमारे पास एक महीने का टाइम होता है।
बात करते हैं SBI Card का, तो देखिए SBI Card आज एक अच्छा खासा स्पाइक यहाँ पे देखने को मिला, दो परसेंट की, डेढ़ दो परसेंट की यहाँ पे एक पॉजिटिव क्लोजिंग यहाँ पे शेयर देता हुआ दिखाई दिया है। और देखिए स्टार्टिंग में 860 था, लेकिन उसके बाद आ, आ, एक अपना हाई भी इसने बनाया आठ सौ बयासी रुपये का और लो इसका 855 था। जो क्लोजिंग हुई है वो यहाँ पे डेढ़ परसेंट के आसपास पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है, जो एक पॉजिटिव संकेत देती है। और ओआई की बात करते हैं ना, तो दोस्तों यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट भी 900 के पार जाते हुए आज जो है दिखा है यहाँ पे। और बात करते हैं हज़ार की कॉल पे, तो हज़ार की कॉल पे भी करीबन करीबन एक लाख के आसपास जो है ओ आई एडिशन होता हुआ दिखा है। वॉल्यूम की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे वॉल्यूम एक लाख छियासी हज़ार के आसपास जनरेट हुआ है। और देखिए यहाँ पे जो वॉल्यूम है ना वो एक रीजनेबल वॉल्यूम यहाँ पे आपको जनरेट होते हुए दिखाई दिया, क्योंकि देखिए शेयर काफ़ी टाइम से एक कंसोलिडेशन फेज के अंदर जो है मूव कर रहा था और उसके बाद वॉल्यूम के साथ जो है शेयर ऊपर यहाँ पे आपको जाता हुआ दिखाई दिया है। बात करते हैं देखिए फाइव डे की, तो फाइव डे एट फोर्टी के एट फोर्टी के जो लेवल्स थे वहाँ से एट एटी के लेवल्स पे आपको आज आते हुए दिखाई दिया है। और पिछले अगर हम वन मंथ का चार्ट भी निकालते हैं तो वन मंथ में यहाँ पे दोस्तों ये साढ़े सात सौ से साढ़े सात सौ से यहाँ पे आठ सौ अस्सी रुपये यहाँ पे ये शेयर आपको आता हुआ दिखाई दिया है। तो देखिए एक पॉजिटिव मूवमेंट यहाँ पे हमें आज देखने को मिला है और यहाँ पे जो कैंडल फॉर्म हुई है और जो ओ आई एडिशन हुआ है वो भी पॉजिटिवली हज़ार की कॉल पे ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा ऐड होता हुआ दिखाई दिया है और दूसरा 900 की कॉल पे। तो इन दोनों कॉल्स पे बहुत ज़बरदस्त ओ आई एडिशन होता हुआ आज दिखाई दिया है। और देखिए बड़े-बड़े ब्रोकरेज फर्म्स की बात करते हैं तो उन्होंने भी यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये तक के जो है टारगेट दिए। तो इस शेयर को देखिए यहाँ पे बाय करके चला जा सकता है बिल्कुल, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे हम डिस्क्लेमर ये दे देना चाहते हैं कि आपको यहाँ पे अपनी स्टडी बहुत ज़रूरी है। किसी भी शेयर को बाय करने से पहले आपको अपनी स्टडी ज़रूर करना है। और बाकी और भी कोई अपडेट आता है इस शेयर से रिलेटेड या और कोई मार्केट से रिलेटेड तो हम अपने चैनल पे तुरंत अपडेट करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी पता लगता रहेगा।